गाइस scrap का बिजनेस किस तरीके से स्टार्ट किया जाए और यहाँ पर मेरी scrap के बिजनेस से बिल्कुल भी मुराद वो scrap नहीं है जो यहाँ पर लोग दुकान खोल लेते हैं, उसके बाद थोड़ा थोड़ा लेते रहते हैं और इकट्ठा जमा करके आगे फिर किसी बड़े डीलर को सेल आउट कर देते हैं। वो एक कम्प्लीटली डिफरेंट फील्ड है। मेरी यहाँ पर मुराद एक सिलेक्टेड नीश ओरिएंटेड scrap से है कि एक सिलेक्टेड नीश के अंदर scrap का बिजनेस किस तरीके से स्टार्ट किया जाए। आपको एक इंटरेस्टिंग बात बताऊं तो पिछले साल हमारे पाकिस्तान ने 2.1 बिलियन डॉलर का scrap बाहर से इंपोर्ट किया है, जिसमें आयरन, एल्यूमिनियम और काफी ज्यादा और मेटल्स आ जाते हैं। अब ये चीज इस बात को काफी ज्यादा हद तक क्लियर कर देती है कि पाकिस्तान में बाहर से scrap इंपोर्ट करने की बहुत ज्यादा डिमांड है। इतनी ज्यादा डिमांड है जितनी एक नए सामान की नहीं है। उसकी दो वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर हम लोग ज़ाहिर बात है कि अफोर्ड नहीं कर सकते हर चीज न्यू। अगर हमने गाड़ी खरीदी है तो गाड़ी का जो स्पेयर पार्ट है वो ज्यादातर लोग नए को अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वहां पर वो लोग यूज जो काबली scrap आता है, मतलब कि काबली स्पेयर पार्ट आता है बाहर से, सिंगापुर से आता है, जापान से आता है, शारजा वगैरह दुबई वगैरह से आता है, यूएई से आता है, चाइना से आता है और काफी ज्यादा यूरोपियन कंट्रीज से भी आता है। अब वो scrap हम क्यों पाकिस्तान में इंपोर्ट करते हैं? क्योंकि यहाँ पर उसकी डिमांड है, यहाँ पर लोग नए scrap को अफोर्ड नहीं कर सकते, तब वो वाला खरीद के वो लोग यूटिलाइज करते हैं। और दूसरी वजह यह भी है कि पाकिस्तान में काफी ज्यादा चीजें जो हैं वो फेक मिलती हैं। अगर हम उसको न्यू खरीदें तो ओरिजिनल हमें मिलना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। और ये चीज हमारे ज़हनों में काफी हद तक बैठ भी चुकी है कि अगर हम काबिल सामान खरीदेंगे तो उसकी गारंटी होगी कि वो ओरिजिनल होगा, क्योंकि वो उन मुल्कों से आया होगा जहां पर एक चीज को फेक सेल आउट करना काफी ज्यादा मुश्किल है। और इसी तरह से scrap के कंप्रेसर को ले लें, इलेक्ट्रिक मोटर्स के scrap को ले लें, आयरन के scrap को ले लें, एल्यूमिनियम के scrap को ले लें। अब ये सारी की सारी जितनी भी scrap की जो आपको मैंने चीजें बताई हैं, ये सारी की सारी डिफरेंट नीशेज हैं। मतलब कि एक नीश होगी कि कंप्रेसर का scrap हो गया और उसी तरह से इलेक्ट्रिक मोटर के scrap के अंदर एक आदमी डील कर रहा है तो वो उस नीश के अंदर कर रहा है, एक आदमी एसी scrap के अंदर डील कर रहा है वो उस नीश के अंदर डील कर रहा है, एक आदमी कॉपर के scrap के अंदर डील कर रहा है वो उस नीश के अंदर कर रहा है। इसके अंदर एक सिलेक्टेड नीश को चूज करना बहुत ज्यादा लाजमी है। आप ये नहीं कर सकते कि मैंने सारी की सारी जो है ना वो नीशेस को इकट्ठा लेकर चलना है और मैं इकट्ठा जो है इन सब नीशेस को कंट्रोल आउट कर सकूंगा। ये बहुत बड़े बड़े बिजनेस हैं और इकट्ठा जो है इन सबको कोई भी बंदा लेकर नहीं चल सकता। इसके अंदर एक कंप्यूटर scrap का भी बिजनेस है, वो भी काफी ज्यादा जो है वो एक्सपेंसिव पड़ जाता है एक आदमी को खाली एक कंटेनर ही मंगवाना। अब किसी ने स्टार्ट करना है तो जाहिर बात है कि वो स्टार्टिंग के अंदर एक मुकम्मल कंटेनर किसी भी नीश ओरिएंटेड scrap का नहीं मंगवा सकता। उसको जाहिर बात है कि थोड़ी क्वांटिटी के अंदर ही करना पड़ेगा। और काफी ज्यादा लोग इस तरह से भी होते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा थोड़े पैसे से स्टार्ट करना चाहते हैं और उनके लिए सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि वो सबसे पहले तो उन लोगों से खरीदें जो कि scrap बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं। वो आपको इस्लामाबाद की ड्राई पोर्ट से भी मिल जाएंगे, उसके अलावा कराची में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे, लाहौर में भी आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाएंगे। ऑटो पार्ट्स का अगर आप करते हैं तो इसकी जो है वो लाहौर में भी मार्केट्स हैं, इस्लामाबाद में भी मार्केट हैं और कराची के अंदर भी काफ़ी बड़ी बड़ी मार्केट्स हैं। इसके अलावा आयरन का, एल्यूमिनियम का, कॉपर का, जिसका भी scrap का आपने बिजनेस स्टार्ट करना है, आपको सबसे पहले तो उनसे खरीदना होगा जो लोग ऑलरेडी मंगवा रहे हैं। अब एक आदमी अगर कोरिया से कोई सामान मंगवा रहा है और आपके पास इतना पैसा नहीं है कि आप कोरिया से वो प्रोडक्ट मंगवा सकें, तो आपको सबसे पहले उससे लेकर आगे रीसेल करना होगा। अपनी मार्केट में इतनी वैल्यू बनानी होगी कि आपको ऑर्डर्स इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा जो है वो ईजिली मिल सकें। और उसके बाद एक टन या दो टन मंगवाना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है एज़ कंपेयर टू पूरा कंटेनर। अगर पैसा ज़ाहिर बात है थोड़ा हो, पैसा ज़्यादा हो तो फिर तो पूरा कंटेनर ही वारा खाता है। अब एक टन और दो टन में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है ना, वो ये आती है कि किराया कैसे जो है पूरा करेंगे हम। किराया नहीं पूरा होता। अगर कोई एक टन माल मंगवा ले, उसका किराया बहुत ही मुश्किल से किराया भी वो पूरा कर जाए तो बड़ी बात होती है, क्योंकि एक टन के अंदर आपको किराया काफ़ी ज़्यादा पड़ता होता है। अब इसका जो बेहतरीन हल है वो इसी वजह से मैंने आपको पहले बताया था कि आप उन बंदों से सामान खरीदें जो ऑलरेडी मंगवा रहे हैं, ताकि आपके उनके साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिलेशंस बन जाएँ। और जब रिलेशंस बन जाते हैं तब वो लोग ऑलरेडी जो कंटेनर्स मंगवा रहे हैं उनके अंदर आप अपना माल एडजस्ट करवा सकते हैं। मतलब कि उनके साथ आप बात कर सकते हैं कि यार आप अपना माल मंगवा रहे हो, अगर आपके कंटेनर में जगह है तो मेरा भी ये एक टन या दो टन माल है, ये भी एडजस्ट कर देना मेरा उस कंटेनर में। और ज़्यादातर लोगों का अगर सामान मतलब कि वो मंगवा रहे होते हैं और उनका वेट पूरा नहीं हो रहा होता तो उनके लिए भी ये बेनिफिशियल होता है कि उनको एक टन या दो टन माल जितना भी उनके कंटेनर का वेट कम पड़ रहा होता है वो पूरा कर देते हैं। उसके बाद आपसे थोड़े बहुत जो है वो चार्जेस ले लेते हैं, इससे उनका किराया भी बचता है और ज़ाहिर बात है कि वेट पूरा भी हो जाता है, मतलब कि कंटेनर कोई भी लॉस में नहीं जाता। तो दूसरा जो स्टेप है वो यही है कि आप इस तरीके से करके अपना माल मंगवा सकते हैं। अगर आपके रिलेशन इतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है और आप समझते हैं कि मैं जो है वो किससे बात करूंगा और वो मेरी बात मानेगा या नहीं मानेगा, तो फिर आपको जो है एक सेकंड वे की तरफ जाना होगा जिसको कैरी का माल कहते हैं। मतलब कि कैरी करवाना पड़ेगा किसी एक फॉरवर्डिंग एजेंट से, जैसे कराची के अंदर काफ़ी ज़्यादा बैठे हैं, उनके साथ आपको बात करनी पड़ेगी कि भाई मुझे डीडीपी रेट प्रोवाइड करो, मेरा एक टन या दो टन सामान है, उसके अंदर वो आपको डीडीपी रेट प्रोवाइड करेगा। और याद रखिए कि उसको बताना कि क्लियरिंग वगैरह सब कुछ इंक्लूड करके मुझे बताया, मतलब कि वो वहां से उसका किराया, आपका जो सामान है उसका किराया और सारी की सारी कस्टम ड्यूटीज वगैरह इंक्लूड करके आपको बताया कि Pakistan में पहुंच वो आपको आपकी डोर स्टेप के ऊपर कितने का देगा, चाहे वो कराची के अंदर क्लियर करवाए, अगर आप इस्लामाबाद, लाहौर या किसी और शहर पंजाब के में भी बैठे हुए हैं तो आपको जो है वहां पर वो पहुंच जो है सामान मिले। और बाहर के मुल्कों से सप्लायर ढूंढना भी एक चैलेंजिंग टास्क होता है, क्योंकि हमें बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं होता और हम मंगवा रहे होते हैं scrap को। अब scrap को मंगवाना जो है वो एक नई प्रोडक्ट को मंगवाने से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। मैं सोर्सिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करता हूँ, मतलब कि क्लाइंट्स मुझे कॉन्टैक्ट करते हैं कि हमें चाइना से ये चीज़ मंगवानी है तो आप हमें ये चीज़ चाइना से सोर्स करके दें, मतलब कि चाइना से ढूंढ के दें, एक फैक्ट्री, एक ट्रेडिंग कंपनी, जो भी उनकी रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से फिर मैं उनको ढूंढ के देता हूँ कि ये चीज़ आपको यहाँ से इस कंपनी से काफ़ी ज़्यादा अच्छे रेटों के ऊपर मिलेगी और इस कंपनी से ये क्वालिटी की मिलेगी। सारी की सारी चीज़ें फिर ज़ाहिर बात है कि हम बना कर देते हैं, उसके फिर हम चार्जेस भी लेते होते हैं, मगर हम भी scrap की सोर्सिंग बहुत ज़्यादा कम करके देते होते हैं, इतनी ज़्यादा scrap की सोर्सिंग हम नहीं करके देते होते। और उसकी मेजर रीज़न ये है कि scrap जब आप मंगवा रहे होते हैं तो उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। जैसे कि अब कोई कंप्रेसर का scrap मंगवा रहा है, उसके अंदर कॉपर है या नहीं है वो एक आदमी जो मंगवा रहा है वो खुद तो देखेगा, अगर हम एक सप्लायर से बात करते हैं और सप्लायर हमें बता देता है कि उसके अंदर कॉपर है बट उसके अंदर कॉपर नहीं होता, तो वो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम बन जाती है। नए सामान के अंदर इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं बनती, हम उनके कंपनी के लाइसेंसेज वगैरह चेक करते हैं, सारी की सारी जो है वेरिफिकेशन के बाद जो है उस कंपनी को सोर्स करते हैं और फिर अपने क्लाइंट्स को देते होते हैं। वेल, इस सब को बताने का मकसद आपको डीमोटिवेट या कंफ्यूज करना नहीं था, बल्कि आपको ये बताना था कि scrap जो है as compare to new products उसकी सोर्सिंग जो है वो थोड़ी सारी ज़्यादा मुश्किल है, तो आपको थोड़ी सारी उसके अंदर ज़्यादा मेहनत करनी होगी। Well that's all for it though. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर योरसेल्फ।